दिल्ली विदान सभा चुनाओं में भारती जनता पार्टी की बहुत करारी हार हो गई है और आम आदमी पार्टी जो भारती जनता पार्टी का विकल्ब था उसकी सरकार बनने जा रही है और अर्विन केजरीवाल भारी भहुमत के साथ फिर से दिल्ली प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे भारती जनता पार्टी चुनाओं से पहले जो लगातार जूट बोलती है जनता को गुमरा करती है उससे जनता जान चुकी है पूरे देश में बेरोजगारी, भरस्टाचार, गरीबी, महंगाई, भुकमरी बढ़ी है जिसके लिए भारती जनता पार्टी को जनता ने दोशी माना है और जीडीपी ग्रोथ कम हुई है और CAA कानून के खिलाब पूरे देश में चले जन आंदोलन को दमन और तानासाई से दमाने के कारण से जनता में भाजपा के खिलाब बहेंकर रूप से आकरोश व्याप्त है और दिल्ली में भारती जनता पार्टी की करारी हार होगी ये CAA और NRC के खिलाब जनता का इसपस्ट जनादेश होगा भारती जनता पार्टी की केंद्र की सरकार लगातार जुट बोलती है इसकी कतनी और करनी में जमीन आसमान का अंतर है भारती जनता पार्टी जो वादे करती है कहीं किसी वादे को पूरा करने का काम नहीं करती है कहा कि किसानों की दुगनी आय होगी लेकिन किसान को उसकी उपच का सही मूल भी नहीं मिल रहा है और किसान आत्भत्याएं करने के लिए मजबूर हो रहा है भारती जनता पार्टी की केंद सरकार ने जो बजट पेश किया है ये बजट आम आदमी गरीब और मध्यम बरका विरोधी बजट है इस पजट में किसी भी वर को कोई भी लाब नहीं हुआ है इससे किसी भी वर को कोई आशा नहीं है ये अर्थ व्यस्ता को सुधार पाने में भी पूर्ण रूप से नाकाम रहेगा महंगाई बढ़ेगी बेरोजगारी बढ़ेगी जीडीपी ग्रोथ कम होगी भारतियंता पार्टी की सरकार सभी मोर्चों पर फेल हो गई है आर्थिक वस्ता चौपट हो गई है देश का बुरा हाल है देख गंभीर आर्थिक मंदिते गुजर रहा है भारतियंता पार्टी की सरकार केवल देश में सामपरदाइक स्वाद्र खराब करने के अलावा कोई भी काम नहीं कर पाई है